कौन डरता है त्वरण से? कई बार विज्ञान में बड़े बड़े कठिन शब्द होते हैं और कई बार तो इसमें गणित भी आ जाता है। और इसीलिए बहुत सारे लोगों को विज्ञान से डर लगने लगता है, लेकिन हम उन लोगों में से नहीं हैं। हमें विज्ञान समझना आता है, डरते नहीं हैं हम इससे। अब त्वरण का ही उदाहरण ले लो। क्या ये कठिन है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ एक मोटरसाइकिल की ये आवाज़ सुनो। तुम कह सकते हो कि समय के साथ मोटरसाइकिल का वेग ना बढ़ रहा है, ना घट रहा है। ये समय के साथ नहीं बदलने वाला। अब इस स्थिति में तुम कह सकते हो कि जैसे जैसे समय बढ़ रहा है, वेग बढ़ता चला जाता है, यानी वेग समय के साथ बढ़ता है। अब यहाँ पर हमें साफ साफ पता चल रहा है कि साइकिल के धीमे होने पर आवाज़ घटती जाती है। जैसे जैसे समय घटता है, इसका वेग घटता जाता है, यानी वेग समय के साथ घटता है। पर ये रेखाएँ ग्राफ पेपर पर कैसी दिखेंगी? ये ग्राफ हमें दिखाता है कि जिन तीन परिस्थितियों को अभी हमने देखा, उनमें कैसे समय के साथ वेग बदलता है। पहली स्थिति में वेग शुरुआत से ही 20 मीटर प्रति सेकंड है और ये आगे तक ऐसे ही रहता है, ये ना घटता है ना बढ़ता है। दूसरी स्थिति में शून्य सेकंड में वेग शून्य मीटर प्रति सेकंड था। एक सेकंड के बाद ये चार मीटर प्रति सेकंड हो जाता है। दो सेकंड के बाद ये आठ मीटर प्रति सेकंड हो जाता है। तीन के बाद बारह मीटर प्रति सेकंड और चार सेकंड के बाद ये सोलह मीटर प्रति सेकंड हो जाता है। इसका मतलब है कि हर सेकंड वेग चार मीटर प्रति सेकंड के हिसाब से बढ़ रहा है। ये त्वरण कहलाता है, यानी त्वरण वह दर होती है जिससे किसी चीज़ का वेग प्रति सेकंड बदलता रहता है। इसे हम लिखते कैसे हैं? ये चार मीटर प्रति सेकंड प्रति सेकंड या चार मीटर बटे एक सेकंड गुणा एक बटे एक सेकंड ऐसे लिखते हैं। अगर मोटरसाइकिल का त्वरण इसी तरह होता तो पाँच सेकंड के बाद इसका वेग क्या होगा? चार, आठ, बारह, सोलह, बीस। और आठ सेकंड के बाद चौबीस, अट्ठाईस, बत्तीस। या सीधे साधे तरीके से कहें तो वेग निकालने के लिए जो त्वरण हमें मालूम है उसे हम उतने ही सेकंड से गुणा कर देंगे जिसके बाद हमें उसका वेग निकालना है। तो ये होगा चार मीटर प्रति सेकंड प्रति सेकंड गुणा आठ सेकंड, यानी बत्तीस मीटर प्रति सेकंड।
चलो एक बिल्कुल नया ग्राफ लेते हैं और देखते हैं कि तुम इसे ठीक से समझ पाए हो या नहीं। ठीक है, अब हर सेकंड इसका वेग कितना बढ़ रहा है। ग्राफ से मिलने के लिए रेखा एक सेकंड से ऊपर जाती है और फिर वेग के ग्राफ से मिलने के लिए आड़ी दिशा में बढ़ती है। इसे हर सेकंड के लिए ऐसे ही करना होगा। क्यों? मिल गया ना उत्तर? यही त्वरण है। पर तुम इसे कहोगे कैसे? त्वरण है मीटर या मीटर प्रति सेकंड या मीटर प्रति सेकंड प्रति सेकंड? बताओ। ठीक है, अब अगर किसी चीज़ का वेग उसी दर पे या उसी त्वरण से बढ़ता जाता है तो आठ सेकंड के बाद इसका वेग क्या होगा? क्या तुम ये निकाल सकते हो? चलो वीडियो में वापस जाओ और पता करके बताओ। अच्छा, एक आखिरी सवाल। एक चीज़ एक तय की हुई ऊंचाई से तीन सेकंड के लिए गिरती है। तीन सेकंड के बाद इसका वेग उनतीस दशमलव चार मीटर प्रति सेकंड पाया गया। तो इसका त्वरण क्या हुआ? यहाँ तुम गुणा करोगे या भाग? चलो कैलकुलेटर निकालो और पता लगाओ। मेरे दोस्त, यही त्वरण है जो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल से पैदा हुआ है। याद रखना।